नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं यूपी बोर्ड के रिलेटिव में कुछ, जो कि हाई स्कूल हो या इंटर हो, दोनों में पूछे जाते हैं। और ऐसे शब्द हैं जो मुहावरे हैं, Hindi मुहावरे हैं, उनके बारे में हम आज आपको बताएंगे, जानकारी देंगे, क्योंकि हर एग्ज़ाम में पाँच सात नंबर के ज़रूर पूछे जाते हैं। तो उन्हीं के लिए हम टॉपिक पूरा कंप्लीट करवाएंगे आपका, तो उसी के बारे में हम आपको बताएंगे। चलो तो पहला देखते हैं क्या है, बोर्ड के ऊपर चलते हैं और उसके बारे में आप एक एक करके सारे देखते हैं और सारे समझते हैं इसमें है क्या। चलो पहला देखते हैं। पहला लिखा है इसमें आंखें गड़ाना। आंखें गड़ाना का मतलब क्या होता है? आंखें गड़ाना का मतलब होता है एक टक देखते रहना, एक टक देखते रहना। जैसे किसी नई जैसे लड़की है, उसको अगर तुम एक बार देखते हो तो देखते ही रहते हो पाँच सात मिनट के लिए, तो वो आंखें गड़ाना कहते हैं। और समझ आया? अब देखते हैं दूसरा। दूसरा लिखा है कि आंखों का तारा। आंखों का तारा मीन्स अत्यंत प्रिय। क्या होता है? अत्यंत प्रिय। जैसे कि हर कोई अपने मम्मी पापा दादी का लड़का होता है या बिटिया होती है, जो भी, वो बहुत ही प्रिय होते हैं, है ना। तो अब देखते हैं तीसरा। तीसरा में लिखा है कि ईद का चांद होना। क्या लिखा है? ईद का चांद होना का मतलब क्या होता है दोस्तों? काफ़ी दिनों बाद मिलना। जैसे कि कोई तुम्हारे दो दोस्त रहते हैं, दो दोस्त हैं, एक कहीं बाहर चला गया, कहीं रहने लगा, वो काफ़ी दिनों बाद आया, वो मिला एक दूसरे से, बोले यार दोस्त तुम तो कहीं चले गए, ईद के चांद हो गए, तुम तो काफ़ी दिनों बाद मिले। तो इसका मतलब ये होता है। अब देखते हैं आँखों में धूल झोंकना। आँखों में धूल झोंकना मतलब धोखा देना। क्या देना? धोखा देना। तुम्हारे सामने कोई, तुम्हारे सामने कोई काम हो रहा है और उसको वो नकार देना, तो उसको क्या कहते हैं? धोखा देना। अब देखते हैं काया पलट जाना। काया पलट जाना का मतलब होता है, क्या होता है? बदल जाना। बदल जाना, जैसे कि किसी के पास ज़्यादा धन आ जाता है, वो बदल जाता है। और जैसे जैसे कहते हैं एग्जाम्पल में एक और देते हैं, जैसे किसी की शादी हो जाए, मम्मी पापा के लिए कुछ करते हैं वो लोग, फिर बाद में वो नहीं करते हैं, तो क्या होता है? उस समझदार हो किसके लिए फिर करने लगते हैं वो, है ना दोस्तों। आप देखते हैं कलेजा धक धक करना। क्या होता है? कलेजा धक धक करना का मतलब क्या होता है? भयभीत होना। क्या? भयभीत होना। जैसे कि तुम कहीं गए, जंगल में गए, कहीं शेर दिख गया या कोई बड़ा जानवर दिख गया और तुम डर गए और आपका कलेजा धक धक होने लगा, तो उसको क्या कहते हैं? कलेजा धक धक करना। अब देखते हैं घी के दिए जलाना। क्या है? घी के दिए जलाना का मतलब क्या होता है? खुश होना। जैसे कि अपने घर में कोई नौकरी आ गई या कुछ लॉटरी लग गई तो आप खुश होते हैं ना, तो उसको क्या कहते हैं? घी के दिए जलाना। अब देखते हैं चक्कर में पड़ना। चक्कर में पड़ना का मतलब क्या होता है? धोखे में आना। मतलब कोई इंसान है तुम्हें बहका रहा है, बहका रहा है, तो उसका क्या कहते हैं? धोखे में पड़ना। अधिक चक्कर में पड़ना।
अब देखते हैं छक्के छुड़ाना। छक्के छुड़ाना का मतलब क्या होता है? हरा देना। जैसे कि भारतीय टीम होती है वो पाकिस्तान टीम मैच खेलती है तो पाकिस्तान टीम को हरा देती है भारतीय टीम, तो क्या कह सकते हैं? भारतीय टीम ने पाकिस्तान के छक्के छुड़ा दिए। अब देखते हैं लास्ट, आज का ये लास्ट है जी जान से जुड़ जाना। जी जान से जुड़ जाना का मतलब होता है मन लगाकर कोई काम करना। दोस्तों क्या होता है? मन लगाकर कोई काम करना। जैसे कि हम मन लगा के आप लोगों को पढ़ा रहे हैं, आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते हैं, आप तो बस वीडियो देख लेते हैं, आप शांत रहते हैं। इसलिए दोस्तों इसका मतलब क्या होता है? मन लगाकर पढ़ाई करना। दोस्तों ये थे हमारे कुछ मुहावरे, Hindi मुहावरे के बारे में। तो आप लोग इनको बस एक बार देख लो, याद नहीं करना है, अपने आप याद हो जाएंगे आपको। ये अगर एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो बिल्कुल आपको याद आ जाएंगे कि हमारे शिवमंगल क्लासेस में हमने ये शब्द सीखे हैं, है ना दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी, क्वेश्चन आंसर सारी चीज़ें आने वाली हैं, क्योंकि आप हमारे वीडियो को कंटिन्यू देखते रहें। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों के साथ शेयर कर दो जल्दी फटाक से। धन्यवाद।